प्यारे बच्चों एवं मित्रों, आज हम लोग पढ़ेंगे भारत विभाजन के उभय दंश। कभी-कभी ये प्रश्न जो है आप लोगों की परीक्षाओं में पूछ लिया जाता है कि भारत विभाजन के उभय दंश की विवेचना कीजिए। तो इसमें हम लोग पढ़ते हैं भारत विभाजन के उभय दंश, अर्थात भारत विभाजन के समय जनता को होने वाली पीड़ा, जनता को होने वाला कष्ट, जनता ने क्या-क्या तकलीफें उठाई भारत विभाजन के समय अचानक। अब आप लोग इसमें देखेंगे कि हिंद, जैसे कि भारत विभाजन 1947, ये आज़ादी के समय भारत और पाकिस्तान नामक दो राष्ट्रों में बंट गया भारत। ठीक है, पाकिस्तान दो भागों में था, पूर्वी पाकिस्तान, पश्चिमी पाकिस्तान और भारत। और इसमें देखा जाए तो भारत विभाजन के पहले या आज़ादी के पहले हिंदू मुस्लिम मतभेद तो सामने थे, लेकिन दोनों में दंगे बहुत ही कम हुए या ना के बराबर हुए। लेकिन आज़ादी होने के बाद, आज़ादी मिलने के बाद दोनों की स्थिति ऐसी हो गई जैसे एक दूसरे को लाइक he नहीं करता, ना हिंदू मुस्लिम, हिंदू मुस्लिम एक प्रकार से दंगे का रूप या सांप्रदायिक माना जाता है। जैसे कि द्विराष्ट्र सिद्धांत के आधार पर दोनों का बंटवारा भी हुआ था। वैसे भी आप लोगों को सबको मालूम है, भारत का बंटवारा हुआ था द्विराष्ट्र सिद्धांत के आधार पर। द्विराष्ट्र सिद्धांत के जन्मदाता मोहम्मद अली जिन्ना को माना जाता है। हालांकि इसके बारे में सिद्धांत बहुत पहले से ही कभी-कभी कुछ कुछ वर्डों में मिलता है। सर सैयद अहमद खान अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के संस्थापक और एक मोहम्मद इकबाल और इधर वीर सावरकर की भाषाओं में ये शब्द जरूर मिलता है। लेकिन भारत और पाकिस्तान का जो विभाजन हुआ वो द्विराष्ट्र सिद्धांत के आधार पर ही हुआ, जिसमें हिंदू राष्ट्र और मुस्लिम राष्ट्र के रूप में इनका विभाजन होना तय था। अब देखा जाए विभाजन तो हो गया, माना जा सकता है, लेकिन विभाजन के समय स्थिति वही हो गई जैसे हम आपके खेतों में जानवर अगर हम लोगों की खेती चर रहे हों तो प्रयास करते हैं उनको जल्दी से जल्दी खेतों से बाहर निकाला जाए। फिलहाल हम उनको कभी जान से नहीं मारते, लेकिन यहाँ विभाजन के समय दोनों के बीच जो सांप्रदायिक दंगे प्रारंभ हो गए, इनमें तो कंडीशन ये बनी कि दोनों एक दूसरे को जैसे लाइक he नहीं करते, बस जहाँ पाए वहीं मार काट कर फेंक देते, फेंक दिए। ठीक है बच्चों, हालांकि ये चीज़ें जो है पाकिस्तान में अधिक देखने को मिली, जबकि भारत के मुस्लिमों को हमारे यहाँ के तत्कालीन नेता वर्ग इन्हें सुरक्षित बनाए रखे। ये स्थिति जो है भारत पाकिस्तान विभाजन के समय जो भी कठिनाइयाँ हमारी जनता को झेलना पड़ा, उसके बारे में हम लोग यहाँ पढ़ेंगे। तो उसे कहा जाता है भारत विभाजन के उभयदंश या भारत विभाजन के समय होने वाले कष्ट।
और इस दृश्य को अगर कभी देखना हो तो एक फिल्म है बच्चों गदर। गदर में आप जो शुरुआत के दृश्य हैं आप उसको देख सकते हैं, हालांकि अंतिम के दृश्य का कोई मतलब नहीं है, लेकिन गदर फिल्म जो शुरुआत की घटनाएं हैं, हिंदू मुस्लिम विभाजन, उसके बाद जो है किस तरह बंटवारा हुआ, बंटवारे के बीच में क्या-क्या दंगे हुए, किस तरह हिंदू मुस्लिम में मार काट मची, किस तरह पाकिस्तान से आने वाली ट्रेनों में लाशें कटकर भर कर काट काट कर लाशों को भेजा गया। ये कंडीशन थी उस समय भारत विभाजन की। चलिए बच्चों, जैसे कि ये प्रश्न आप लोगों के परीक्षाओं में पूछा जा सकता है, पूछा भी जाता है, पूछा भी गया है। कभी-कभी लॉन्ग आंसर के रूप में पूछ लिया जाता है, कभी-कभी लघु उत्तरीय, कभी-कभी अति लघु उत्तरीय। तो उसी तरह आपको इसका उत्तर लिखना है। चलिए, हालांकि हम इसको कुछ पॉइंटों में आपको हम समझाने का प्रयास करते हैं, हालांकि प्रयास करते हैं आपको कहानियों के रूप में बताने का, ताकि आप लोग एक बार सुन लें तो आप लोगों को याद रहे, कुछ याद रहे, कुछ आप लोग बनाकर भी लिख देते हैं। फिलहाल पॉइंट में हम आपको इसको समझाने का प्रयास करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें देखिए पहला पॉइंट जो है, उनके बीच में मातृभूमि छोड़ने की पीड़ा। जैसे ये था कि ये हिंदू राष्ट्र बनेगा, एक मुस्लिम राष्ट्र बनेगा। बहुत से जो अमीर वर्ग थे एक दूसरे के क्षेत्र में, मान लीजिए जो पाकिस्तान का क्षेत्र है, जहाँ वो इस समय जहाँ पे है पूर्वी और पश्चिमी पाकिस्तान, वहाँ के जो अमीर हिंदू वर्ग थे या भारत के अमीर मुस्लिम वर्ग थे, उन्होंने अपनी सारी व्यवस्था, यहाँ तक कि जो अन्य वर्ग के जो नागरिक भी थे, जिनकी इच्छा थी कि हम हिंदू राष्ट्र में रहें और जिनकी इच्छा थी कि हम मुस्लिम राष्ट्र में रहें, तो उन्हें सबसे पहला कष्ट जो हुआ अपनी मातृभूमि छोड़ने का। मातृभूमि छोड़ने का, वो भी अचानक एवं अनिश्चित स्थान की ओर प्रस्थान। मान लीजिए अगर अचानक ये बंटवारा हो जाए और ये कहा जाए कि आपको मातृभूमि छोड़कर आपको अन्य क्षेत्रों में जाना है, कहाँ जाना है ये भी पता नहीं है, केवल क्षेत्र पता हो, कहाँ बसना है। भाई जहाँ हम लोग रह रहे हैं वो तो हम लोगों के पसंद के स्थान है, पसंद की चीज़ है, वहाँ हम लोगों का अपना एक परिवार जैसे एक माहौल हो जाता है। इसलिए मातृभूमि कोई छोड़ना नहीं चाहता। जैसे एक गाना है ना, सपनों से प्यारा है अपना घर द्वार, तुम्हारा प्यार न छूटे कभी घर द्वार न छूटे। बच्चों, कोई घर द्वार आसानी से नहीं छोड़ना चाहता। यहाँ तक कि मौत के मुख में जाने के लिए भी लोग मौत से भी लड़कर चाहते हैं कि हम अपने घर पर ही रहें। हम लोग देखते हैं कहीं भी जाना चाहते हैं, कहीं भी नौकरी भी कर रहे हैं, प्रयास करते हैं कि हम अपने मातृभूमि के पास में रहकर नौकरी करें, ताकि मातृभूमि से बराबर हमारा लगाव, हर समय आने जाने के लिए हम मातृभूमि से आएँ तो ज़्यादा बेटर रहे। अब इतना आप कल्पना कर सकते हैं, अचानक अभी कल तक कुछ नहीं हुआ, अचानक ही एक ही दिन में, दो दिन में ये संभावना बन जाए कि मातृभूमि को छोड़ना पड़ेगा और कहाँ जाकर रहना पड़ेगा ये भी निश्चित नहीं है, तो ये भी बड़े कष्टदायक बात है। तो वही स्थिति थी भारत और पाकिस्तान के अलग-अलग क्षेत्रों में, यानी पाकिस्तान क्षेत्र में बसे हुए हिंदुओं को और भारत के क्षेत्र में बसे हुए मुसलमानों को।
ये थी इनके लिए कष्टदायक बात। इन्होंने कितने अच्छे स्वप्न देखे थे कि आज़ादी के बाद हमारा एक भारत राष्ट्र होगा, जहाँ हिंदू मुस्लिम एक दूसरे को गले से लगाकर जो है जीवित रहेंगे। लेकिन अंग्रेज़ों की चालों ने, नेताओं के स्वार्थों ने, सबके जो है जनसाधारण के जो भी सपने थे सब टूट कर इन लोगों ने बिखेर दिए। अंत में हुआ क्या? हिंदू मुस्लिम जो कंधे से कंधा मिलाकर आज़ादी की लड़ाई लड़े, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में है, भाई भाई ये कहा जाता है। लेकिन दुर्भाग्य था कि अचानक ही दोनों एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए और अचानक घर द्वार छोड़कर भागने पर मजबूर हो गए। चलिए तो दूस ये पहला पॉइंट हो गया, मातृभूमि छोड़ने की पीड़ा, अचानक एवं अनिश्चित स्थान की ओर प्रस्थान। दूसरा पॉइंट है बच्चों, परिवार रिश्तेदारों को छोड़ने एवं बिछड़ने का कष्ट। ये भी सत्य है, आज भी भारत के बहुत से मुस्लिमों के रिश्तेदार जो कि पाकिस्तान में बसे हुए हैं, ये भी है। या वैसे भी जब अखंड भारत था तो पूरे भारत क्षेत्र में ही एक दूसरे के रिश्तेदार रहा करते थे। जो भारत में आज मुस्लिम हैं, बहुत से रिश्तेदार उनके हैं पाकिस्तान में हैं, वहाँ के बहुत से रिश्तेदार हैं जो भारत में हैं। और कितने तो ये हुए जो परिवार को यहाँ से छोड़कर ये लोग सीधे पलायन कर गए मुस्लिम राष्ट्र में रहने के लिए, या वहाँ से पलायन करके चले आए हिंदू राष्ट्र में रहने के लिए। अर्थात उस समय जहाँ एक हिंदू और मुस्लिम राष्ट्र के बंटवारे की बात हुई, उस समय किसी ने भी ये नहीं देखा, वह सबने अपने मन की बात सुनी कि हिंदू राष्ट्र में एक हिंदू ने सोचा कि हम भारत में रहेंगे तब हम ज़्यादा अच्छे तरह से रह सकते हैं, परिवार को छोड़िए, परिवार को बगल कीजिए। वो तो बाद में दिक्कत होती है जब ये लगता है हमारा परिवार छूट गया, हमारे रिश्तेदार छूट गए। कभी आप लोग इस बात के लिए कल्पना करिए, अचानक अगर घर छोड़ना हो, परिवार और रिश्तेदारों को ऐसी स्थान पे छोड़ना हो, इस तरह छोड़ना हो कि जिनसे दोबारा मिलना संभव ही ना हो, कितना बड़ा कष्ट होगा। आप कभी कल्पना कीजिए, अचानक माता पिता आपके आपसे बिछड़ जाएं, कभी ना मिले। आप लोगों ने फिल्मों में देखा होगा, वो बात दूसरी है, लेकिन आप कल्पना कभी रियल में कीजिए। कभी कभी तो ऐसी घटनाएं हो जाती हैं कि बस केवल प्राण नहीं निकलते, बाकी सब कर्म हो जाता है। फिलहाल ठीक है, हम लोग यहाँ जो कुछ भी पढ़ रहे हैं उसी तरह पढ़ेंगे। तो परिवार और रिश्तेदारों को छोड़ने एवं बिछड़ने का कष्ट जो था, ये भी उस समय बंटवारे में एक उभ जान बंटवारे में जनता के बीच एक कष्टदायक ही था। आगे बढ़ते हैं हम लोग, नए स्थान पर बसने की कष्टकारक अनुभूति। अब वहाँ से भारत से एक मुस्लिम नागरिक यहाँ से पाकिस्तान के लिए रवाना होता है और वहाँ से एक हिंदू नागरिक भारत के लिए रवाना होता है।
अब उन्हें इस बात की निश्चित भी नहीं है कि हम कहाँ जा रहे हैं, किन क्षेत्रों में जा रहे हैं, कहाँ बसेंगे, कहाँ नहीं बसेंगे, कुछ निश्चित नहीं था। अपनी मातृभूमि तो छूट गई, परिवार रिश्तेदार बिछड़ गए, लेकिन अभी भी ये निश्चित नहीं है कि हम जहाँ जा रहे हैं, हम कहाँ जा रहे हैं, कहाँ बसेंगे। कोई ये थोड़ी था कि हमारे लिए कोई ने कोई घर बनवा के रखा है भारत में या पाकिस्तान में हमारे लिए कोई घर बनवा के रखा है, ऐसा भी नहीं था। कहने का मतलब ये सिर्फ अनुभूति थी कि हम कहाँ रहेंगे। अब ये था कि हम कहाँ रहेंगे, जैसे वही कंडीशन जैसे बाहर के आकर झुग्गी झोपड़ियों में रहते हैं, इतना अच्छा अच्छा आलीशान मकान, आलीशान राजमहल अपना छोड़ के, स्वर्ग जैसा सुंदर छोड़ के घर अपना एक निश्चित स्थान के लिए, अनिश्चित स्थान के लिए पलायन कर गए और ये भी निश्चित नहीं था कि हम कहाँ रहेंगे। इस बात का भी कष्ट प्रत्येक व्यक्ति को था, लेकिन क्या करें, मजबूरी थी, सोच सोच कर ही व्यक्ति परेशान था। अगला पॉइंट है कष्टकारक यात्रा अनजान स्थानों के लिए ट्रेन की छतों पर बैठकर। अब आप देख सकते हैं चित्र में जैसा कि हम देख रहे हैं, ये था कि आज हिंदुस्तान में जनरल डिब्बों में भले इस तरह भरा जाए, लेकिन कभी छत पर तो बहुत कम ही बैठते को देखने को मिलते हैं, कभी भर्ती होती है तब हो सकता है इस तरह लोग बैठते होंगे, लेकिन स्थिति उस समय क्या थी, अनजान स्थान के लिए यात्रा, निश्चित नहीं है कि जो व्यक्ति भारत से जा रहा है, मुस्लिम व्यक्ति पाकिस्तान के लिए, वो भी नहीं जानता हम कैसे वहाँ जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं। केवल ये जानता है कि हाँ अपने क्षेत्र में हम पहुँच वहीं की मिट्टी में हम मिल जाएंगे, वो मुस्लिम कंट्री बनेगा। ये भी कष्टदायक यात्रा ही थी। ट्रेन की छतों पर बैठकर आप देख रहे हैं किस तरह ये यात्रीगण, आप ये भी आप देख रहे हैं मालगाड़ियों की छतों पर बैठकर कितने किस तरह जा रहे हैं। अब आप कल्पना कर सकते हैं ऐसी स्थिति में बच्चे भी होंगे, महिलाएं भी होंगी, लोग भी होंगे, कितना भोजन लेके ये चलेंगे, कितने दिनों की यात्रा है, वहाँ पर आते ही इतने सारी सबकी व्यवस्थाएं कहाँ तुरंत हो जाएंगी। इस स्थिति में बच्चों की क्या कंडीशन होगी। खास करके अगस्त के महीने से ही तो शुरुआत हो गया था आना और जाना, एक दूसरे के क्षेत्र में पलायन होना, एक दूसरे स्थान के लिए, एक अनजान स्थान के लिए, जहाँ कोई निश्चित नहीं था कि हम कहाँ जा रहे हैं। आप देख सकते हैं तो ये अनजान स्थान के लिए ये भी यात्रा एक कष्टकारक ही थी। देख सकते हैं यात्रा किस प्रकार है। साथ में भूख से बच्चे बिलबिला रहे हैं, बच्चे तकलीफ में हैं, महिलाएं तकलीफ में हैं, कोई बीमार है, कोई ठीक नहीं है। हर तरह का मौसम, भीषण गर्मी भी पड़ रही थी उस समय अगस्त में, आप कल्पना कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं हम लोग।
अगला पॉइंट है आज़ादी के सुनहरे भविष्य का सपना टूटना। वही थी आज़ादी के समय जो सपना भारतीयों ने देखा था कि आज़ादी के बाद हम लोग आज़ाद रहेंगे, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, चार प्रकार के हमारे धर्म, चार प्रकार के धर्मों से मिला जुला हमारा ये भारत देश होगा। कितने खुश रहेंगे हम लोग, सुकून की लाइफ जिएंगे, हर तरह से एक दूसरे को गले लगाकर चलेंगे। लेकिन सारा सपना लहूलुहान हो गया। लहूलुहान क्यों हो गया? हिंदू मुस्लिम एक दूसरे से मतभेदों के अधीन होकर एक दूसरे के प्रति ऐसा मतभेद, ऐसा मतभेद कि दोनों एक दूसरे के जान के प्यासे हो गए। अपने क्षेत्र में किसी को घुसने नहीं देते थे। अब आप बता सकते हैं, हमारे यहाँ कोई रिश्तेदार भी आ जाते हैं तो हम भी उनको दो चार वक्त की रोटी हम लोग खुद भी खिला देते हैं। लेकिन अब यहाँ कंडीशन यही थी कि पाकिस्तान के क्षेत्र में कोई भारतीय या हिंदू को भी हो, उसको तुरंत मार कर भगाया जाता था, भगाया जाता था या मार दिया जाता था या काट डाला जाता था। ये कंडीशन थी और उसी की प्रतिक्रिया भारत में भी हुई। हालांकि यहाँ के भारत के नेताओं ने बहुत कुछ प्रयास किया संभालने का। तो आज़ादी के सुनहरे भविष्य का सपना अंत में खूनी सपना के रूप में तब्दील हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। यात्रा के दौरान भूख से बिलबिलाती जनता एवं मासूम बच्चे। अब आप कल्पना कर सकते हैं, जिस समय आज़ादी के समय एक दूसरे स्थान के लिए ये लोग पलायन करते हैं, साथ में महिलाएं भी होती हैं, बच्चे भी होते हैं। अब बच्चों को तो भूख ज़्यादा लगती है। अब आप बता सकते हैं, अगर दूध पीने वाला बच्चा होगा, माँ का दूध पीता होगा, तो ऐसी कंडीशन में जब माँ को ही भोजन नहीं मिलेगा तो बच्चे को दूध कहाँ से मिलेगा। ये कंडीशन थी। जो बच्चे छोटे भी थे उनके लिए भी अचानक इस कष्ट धारक कष्ट इस कष्ट कारक यात्रा में आप बताइए कहाँ भोजन मिलेगा बच्चों को। आप देख सकते हैं ऐसी स्थिति में कहाँ भोजन मिलेगा, कितना वो लोग लेकर चले हैं, चले भी होंगे तो कहाँ बनाएंगे, कहाँ खाएंगे। पहले हिंदुस्तान तो पहुँचे, फिर हिंदुस्तान में यहाँ कोई क्या मौसी का घर है या रिश्तेदार का घर है जो यहाँ भोजन मिल जाएगा। कल्पना कर सकते हैं, अगर अनजान स्थान के लिए पलायन कर रहे हैं, साथ में महिलाएं भी हैं, बच्चे भी हैं छोटे-छोटे, तो ये बहुत ही कष्टदायक है कि वे कहाँ रहेंगे। अगस्त के महीने में, सितंबर अक्टूबर में ठंडी भी आ जाती है, कुछ नवंबर दिसंबर में। अब आप समझ सकते हैं कि क्या कंडीशन रही होगी उस समय। अनिश्चित स्थान, अनिश्चित जनता, परिवार, रिश्तेदार सब बिछड़ गए। अब बताइए कहाँ जा सकते हैं ये लोग। तो ये कंडीशन थी बच्चों की। हालांकि बच्चों की क्या, भूख से तो सभी बिलबिलाते हैं।
भूख तो सभी को लगती है, प्यास सभी को लगती है। कल्पना कर सकते हैं ऐसी कंडीशन में जहाँ एक तरफ दंगे भी मचे हों, एक तरफ जनता भाग रही हो, क्या भोजन लेके चल पाएंगे साथ में? बहुत मुश्किल है। कल्पना मात्र से ही रूह कांप जाएगी कि अगर ऐसी कंडीशन कभी झेलना पड़े तो भगवान से मनाएंगे, भगवान ये कंडीशन मत देना, भले ही मौत दे देना। आप देख सकते हैं कभी-कभी ये कंडीशन होती है, आप बहुत बर्दाश्त आप कर सकते हैं, लेकिन बच्चों की भूख आप बर्दाश्त नहीं कर सकते। आप देख सकते हैं ये किस तरह जो है बैलगाड़ियों से जा रहे हैं, देख सकते हैं पैदल भी भागे जा रहे हैं, कोई ज़रूरी नहीं था। अब आप देख सकते हैं कितने मजबूरी में अभी लॉकडाउन में बहुत से लोग बॉम्बे से यहाँ तक आए, हालांकि गिने चुने लोग ही ऐसे आए, लेकिन यही कंडीशन उस समय भी थी जब पाकिस्तान और भारत का बंटवारा हुआ था। बहुत से व्यक्ति कुछ पैदल कुछ ट्रेनों में भर के जहाँ भी मार्ग पाए भागते भागते चले आए, क्योंकि दंगों में ये भी डर था कि कहीं मार न दिए जाएं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। संपत्ति छोड़ने का कष्ट। अब ये समझ सकते हैं कि एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए क्या अपनी संपत्ति चल चल संपत्ति तो कुछ लेके जा सकते हैं, लेकिन जब दंगों से बचा रहे तब। और अचल संपत्ति जो है खेत बारी ये सब कहाँ लेके जा पाएंगे? अंत में छोड़ छूट ही गया सब, मातृभूमि छूट गई, संपत्ति छूट गई, चल अचल संपत्ति दोनों ही छूट गई। तो ऐसे में कष्टकारक तो था ही, वो भी जहाँ जाएंगे वहाँ कुछ मिलने वाला नहीं है, अनिश्चित स्थान है, क्या मिलेगा क्या नहीं मिलेगा कोई गारंटी नहीं है। ऐसे स्थानों के लिए प्रस्थान किए तो संपत्ति छोड़ने का भी ये कष्ट जरूर इन क्या बोलते हैं जनता के मन में जरूर रहा होगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। सर्दी से ठिठुरती जनता एवं बच्चे, ठंडी से ठिठुरती जनता एवं बच्चे। अब आप कल्पना कर सकते हैं व्यक्ति इतने सारे कपड़े लेके नहीं चल पाएगा एक स्थान से दूसरे स्थान के लिए, पहन ले वही बहुत है। आप बताइए भूख भी, भूख से भी लोग बच्चे बिलबिला रहे हैं, ठंड से भी बच्चे परेशान हैं, बच्चे क्या संपूर्ण जनता परेशान रही। हालांकि यात्राएं तो जो है अगस्त महीने में गर्मी भीषण गर्मी झेले, सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी, दिसंबर जनवरी कड़ाके की सर्दी होती है, जो कि हम लोग सारी व्यवस्था होने के बाद भी हम लोगों की रूह कांप जाती है। अभी भी घर में रहने के बाद ठंड से इतनी बुरा, इतनी विकट ठंड होती है, तो आप समझ सकते हैं कि जो जो जनता एक अनिश्चित स्थान की ओर प्रस्थान कर चुका कर चुकी हो, जिसके पास ना तो खाने की व्यवस्था हो, ना पहनने की व्यवस्था हो, ना कहीं ठहरने की व्यवस्था हो, ना कहीं रहने की व्यवस्था हो, ना निश्चित हो स्थान कि हम कहाँ जा रहे हैं। और ऐसी स्थिति में अगर सर्दी या मौसम या ठंडी का मौसम जो है अगर सामने पड़ जाए, अगर उसको झेलना पड़े तो ये भी कितनी कष्टदायक होगी। जनता एवं बच्चे। चलिए आगे बढ़ते हैं। सांप्रदायिक दंगे एवं कत्लेआम, हत्याएँ, नरसंहार एवं महिलाओं के साथ अभद्र व्यवहार। बाकी आप सब लोग जानते ही हैं कि बंटवारे के समय दंगा, हिंदू मुस्लिम दंगा, सांप्रदायिक दंगा बहुत विकट हुआ था। दोनों क्षेत्रों में भारी संख्या में कत्लेआम, हत्या, महिलाओं के साथ अभद्र व्यवहार, बलात्कार, नरसंहार, क्या नहीं हुआ। जो भी जिसको पाए उसी को मार काट के अलग कर दिए। जो भी बचे खुचे ढके छुपे बेचारे चले आए। पाकिस्तान से आने वाले लगभग ज़्यादातर व्यक्ति या तो मार दिए गए, ज़्यादातर महिलाएँ महिलाएँ बलात्कार का शिकार हुई। ये कंडीशन जो है उस समय कितनी दर्द भरी रही होगी, इसकी कल्पना मात्र से ही रूह कांप जाती है। आप भी इसके अगर कल्पना करेंगे, इसीलिए हमने कहा कभी-कभी फिल्में भी वो सत्य को दर्शाती हैं। गदर फिल्म की शुरुआती दृश्य जो है, जो दंगों की बात है, जहां उसमें दंगे दिखाए जाते हैं, आप देख सकते हैं कि वो कंडीशन जो है क्या होती है जब पाकिस्तान से चलने वाली एक ट्रेन पर मात्र लाशें ही लाशें मिलती हैं। हर व्यक्ति की हत्या हो जाती है, हर महिलाओं के साथ बलात्कार हो जाता है। ये कंडीशन थी। चलिए, सांप्रदायिक दंगे एवं कत्लेआम बताइए, गंतव्य स्थान की ओर प्रस्थान कर रहे हैं भारत, भारतीय पाकिस्तान की ओर, पाकिस्तानी भारत की ओर। ऐसी स्थिति में ये भी निश्चित नहीं था कि हम जीवित पहुंच पाएंगे या नहीं पहुंच पाएंगे। ट्रेनों पर अटैक करके ये बलवाइए सीधे जो है आने जाने वालों को मार मार के, काट काट के ट्रेनों पे ठोंस देते थे। बहुत बचते बचाते ही जनता यहाँ पर आ पाई है। आप कल्पना कर सकते हैं। यहाँ लॉकडाउन लग जाता है तो ऐसा लगता है उधर से जाइए पुलिस वाला खड़ा होगा, कहीं पकड़ ना ले। और ये तो मान लीजिए एक तरफ से तलवार चल रही थी उस समय, तलवारें चल रही थी, बंदूकें चल रही थी। हालांकि बंदूकें नहीं ज़रूर चल रही होंगी, क्योंकि बंदूकों की इतनी गोलियां कहाँ से मिलती, उस समय तलवारें ज़्यादा चल रही थी। सांप्रदायिक दंगे, हालांकि सांप्रदायिकता तो थी ही, बंटवारे का आधार भी हमारी सांप्रदायिकता और द्विराष्ट्र सिद्धांत ही था।
चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अविश्वास की मानसिक भावना का कष्ट। अविश्वास तो वही था कि जो नहीं होना चाहिए वो हो रहा था। सारे सपने लहूलुहान हो गए थे, परिवारजन बिछड़ गए थे, संपत्ति छूट गई थी। किस पे विश्वास किया जाए, किस पे विश्वास ना किया जाए, इस बात की भी, ये बात भी मायने रखता था। अनिश्चित स्थान की ओर जो है प्रस्थान, कहाँ रहेंगे कहाँ नहीं रहेंगे, भूख से बिलबिलाती जनता, ऐसी सारी स्थिति, ये सभी चीज़ें, ये सब मानसिक रूप से एक पीड़ा देने वाली ही भावना थी, पीड़ा देने वाली ही बातें थी। अगर अभी जो है हम आप कल्पना करें कि हमें आपको निकल जाना है घर छोड़कर, अब ये निश्चित नहीं है कि हम कहाँ रहेंगे कहाँ नहीं रहेंगे, ये भी अगर कल्पना करें कि अब दोबारा अपने बीवी बच्चे माता पिता को कभी नहीं देख पाएंगे, या रास्ते में ही आंखों के सामने माता पिता बीवी बच्चे किसी को सभी जो है दंगे के शिकार हो जाएं, कितनी कष्टदायक बात होती है। आप कल्पना करेंगे, कल्पना करिए, कल्पना करने के बाद आप स्वयं सोचेंगे कि ये क्या हो गया, क्या हो गया, क्या होना चाहिए, जो नहीं होना चाहिए वो हो गया। ये कंडीशन थी भारत पाकिस्तान विभाजन के समय की। आज हम लोग केवल कल्पना कर सकते हैं, लेकिन अगर दिल से हम कल्पना करेंगे तो वास्तव में वो चीज़ जो है आपके सामने आएगी कि उस समय कितना कष्ट झेलते रहे होंगे, कितना कष्ट झेलते रहे होंगे, कितना कष्ट झेले होंगे हमारे पूर्वज, जो वहाँ से यहाँ आए, यहाँ वाले वहाँ गए। कष्टदायक स्थिति दोनों ही थी। ठीक है बच्चों, हालांकि हम प्रयास किए हैं आपको सरल भाषा में समझाने का, कहानी के रूप में समझाने का। अब आप ये कल्पना, अब आप ये सोच सकते हैं इसमें कितने पॉइंट आपको याद रहेंगे, कितना आप लिखेंगे, कितना नहीं लिख पाएंगे। फिलहाल कुछ भी आपको अगर कहानी के रूप में भी याद रहेगा तो आप जो है इसको लिख सकते हैं। जैसे आपको हम एक बार फिर से जो है एक बार इसको रिपीट कर देते हैं, पार्ट में हम रिपीट करेंगे बच्चों। देखिए, पहला कार्य मातृभूमि छोड़ने की पीड़ा। मातृभूमि हम लोग अपना घर नहीं छोड़ना चाहते, सीधी सी बात है। अगर किसी घर अगर छोड़ाना, अगर कोई अगर चाहे कि हम घर छोड़ दें तो अपार कष्ट होता है। अब आप उस समय तो मजबूरी में सबको घर छोड़ना पड़ा था, तो आप कल्पना कर सकते हैं कितना कष्ट हुआ होगा। परिवार रिश्तेदारों को भी छोड़ना पड़ा था, जो कि कभी हो सकता है भेंट होगी भी या नहीं होगी, कोई गारंटी नहीं थी। नए स्थान पर बसने की कष्टकारक अनुभूति, ये निश्चित नहीं था कि हम जहाँ के लिए जा रहे हैं, हम कोई घर बनवा के नहीं रखे हैं, वहाँ पर हम कहाँ बसेंगे कहाँ नहीं बसेंगे, कोई निश्चित स्थान नहीं था। कष्टकारक यात्रा आप देख सकते हैं, इस तरह यात्रा हुई थी ट्रेन की छतों पर बैठकर, इसमें कितने भी नीचे गिरते रहे होंगे, कितने जो है नीचे गिरकर ट्रेन के नीचे जाते रहे होंगे। ये कष्टदायक यात्रा थी। इसी में महिलाएं, बच्चे भूख से बिलबिलाती हुई जनता, भूख से बिलबिलाते हुए बच्चे आप देख सकते हैं।
आज़ादी के सुनहरे भविष्य का सपना टूटना, हमारा जो है धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र भारत, ये होता कि हमारा एक अखंड भारत होगा जो कि धर्मनिरपेक्ष होगा, जहां हर धर्म को मानने की स्वतंत्रता होगी और हर धर्म के लोग एक दूसरे को गले से लगाकर जिएंगे। सारे सपने टूटकर बिखर गए। यात्रा के दौरान भूख से बिलबिलाती जनता, मासूम बच्चे, कंडीशन आप देख सकते हैं, रास्ते में बहुत से बच्चे भूख से भी मर गए होंगे, देख सकते हैं ऐसी कंडीशन में। रास्ते में ना जाने कितनी कब्रें बना दी गई होंगी, क्योंकि रास्ते में जो भी मरता रहा होगा उसको तुरंत उसके परिजन या तो वहीं पे छोड़ के चले जाते होंगे या तो फिर वही कंडीशन उस समय ज़रूर रही होगी, आप कल्पना कर सकते हैं। जैसे कभी युद्ध के दौरान लाशें पड़ी होती हैं, सड़ती गलती ख़त्म हो जाती है। हम देखते हैं सड़क पर एक कुत्ता मरा होता है, कुछ दिनों बाद उसी कुत्ते के अवशेष ऐसे विदीर्ण वहीं पर वहीं पड़े पड़े चीथड़ों के रूप में समाप्त हो जाते हैं। यही कंडीशन उस समय दंगे के समय रही होगी। या आने जाने यात्राओं में बहुत से व्यक्ति मर जाते रहे होंगे, छोटे छोटे बच्चे भूख से भी प्यास से भी मर जाते थे। संपत्ति जो है छूट गई, इसका भी कष्ट था। सर्दी से ठिठुरती जनता एवं बच्चे, ये भी कष्ट था। सांप्रदायिक दंगे, कत्लेआम, हत्याएं एवं नरसंहार, कोई गारंटी नहीं थी कि जहाँ के लिए चले हैं वहाँ पहुँच पाएंगे, रास्ते में भी मार दिए जाएंगे, रास्ते में भी महिलाओं के साथ क्या होगा कोई नहीं जानता था। अविश्वास की मानसिक भावना का कष्ट, किसी पे विश्वास करने लायक नहीं था, कहाँ जाएं कहाँ ना जाएं, क्या सत्य है क्या गलत है। ठीक है बच्चों, हालांकि हमने पढ़ाने का, सरल भाषा में समझाने का, कहानी के रूप में आपको रटाने का ज़रूर प्रयास हमने किया है। आपको कैसा लगा वीडियो आप लोग कमेंट में बताएंगे। हम ये नहीं कहते हैं कि बहुत अच्छा वीडियो है, लेकिन फिर भी हमने प्रयास किया है कि आप लोग परीक्षाओं में कुछ हद तक आप लोग लिख लें। ओके बच्चों, चलिए पढ़िए लिखिए, मस्त रहिए, खुश रहिए।